कि अब बढ़ से किंग कर लेगा बाबर कर लेगा अगर तुम से 120 नी होंगे तो तुम्हारा जीने का क्या खाइदा तुम यार इतने निकम में नले और तुम्हार से 120 बोलो में 120 बने हैं ना इनके सिरफ बोलर ही अच्छे है वह भी कल बोलिंग विगिट थी इसलिए विगिट लेके चले गए बैंचो नी तो इसे के खिलाफ गंटा विगिट नी ले जा दी ती खलके मैचिस में बस इनके बोलर भी इसलिए चल गए क्योंकि न्य करा है इनोंने उसके बाद अपनी कांट भाएंचो बुमरा से खुलवा लिया अब बिल्कुल अपना जो क्याते हैं गला घुटवा लिया अब यार 48 नी बना पाए 48 बोलो में 8 बिट होने के बाद चोड़ो 120 में भी 120 बनाने थे यार वही तो कह रहा हूँ अब तो आठ हो मतलब 48-48 बनाने यह तो बहुत बहाँ तो बहाँ तो बहाँ तो बहाँ जिन टीम के ओपनर भाई मोमध रिज्वान और बाबर अजाम होंगे इन से लंडनी नमबर लगने मतलब यह मोलाना का तो मेरेको समझ में नहीं आता है तो अपने आपको कौन सा डूं बेर में समझत करता एक तो मोलाना को पहकता और इस बाबर को भी फैकता टीम में भी नहीं रखता कप्तानी तो दूर की बाद सही बाद बोली बाई बाबर अजाम ओपनर बिल्कुल भी गंदा बैट्समें है बाई इस बाई नुख भी जब यह इस बहुं के करें घर अबड़े अ़्हाइब अनुग देंगे तो बॉली खाएंगे ये उस ने बहुताई वंदे लेंगे तो बहुता थे वह शाने गर्शान अप्टान व्या चाना है बोलिंग चान है बोलिंग रोटेशन देखो भाई जब हमें लग रहा था भूम्रा को लाना चाहिए तब ही वो भूम्रा को लेकिया था हमें लग रहा था कि बुम्रा का ऊवर बचा के रखे का लाश पैंगा उसने वों करके रखा विद्ध के साथ चार पास तो उसे मोहके मिले है जब जाकि उसके 38 रन लगे है और जो तुम्हारा बिराट कोली नहीं चला तो तुमसे इतना बड़ा टोटल खड़ाई निकरागा अक्सर पटेल कभी केमियो थोड़ा ठीक है अब अक्सर पटेल वाली चीज़ ना बिल्कुल चोटी टीम हो भी छोड़ो जब सपार्ट पिछ मिलती है सपार्ट पिछ कही तो बैट्समें सुर्य कुमार यादव शीवाम दूबे बहाई देखो तुमने पहले मैस देख ली आई कि लोके तुमने गलत बंदा उठाल आयो तुम अभी भी टाइन है शीवाम दूबे का को अर्षिदीप सिंह जैसे बल्ले बाजों में धिखिया और मैं बताओ भाई पाकिस्तान से नसीम शामे धिखिवा नसीम शामे दिखिवा बंदे ने तीन विगट बी चटकाई और तुमारे दो बोल में चार बोल में आगे दसरण मारा है मतला जीतना है तो क्या करना है अच्छा है ऐसा बल्लेवाज है, दस बोलों में 20 मार गें एक तरफा कर देता, मैं हम भारत के हैं, फिर भी मैच की और पॉइंट की बात करेंगे, पर तुम ने चाचा को भी इतनी लेट बेजा, उसके पास कुछ बचा नहीं था, शैट होने के लिए, बुम्बरा के खिलाफ 152 ले लग गयते हैं, छोटा टार्गेट था, अपिछ इतनी मदद नी दे रही थी बोलरों को, तो इंसे 152 लग गयो जब वो तुम्हारा मोलाना वोलाना वोलाना था तो वो रन मार गया बहन का लोड़ा, नी तो इंसे घंटा नहीं लगते वो रन भी बेर 170 बना देते तो तुम अपनी बीवियो को क्या शकल दिखाऊगे ये बताओ मुझे, मुझे बेद देना मैं कहा रहा हूं, तुम दिखानी पाऊगे, तुम करांची एरपोर्ट निया पाऊगे, मैं बता रहा हूं तुमने USA का बंबु तो लिया ही यहा बुम्रा तुमारे अंदर और बंब इन बैंचो दोगा एक चीज है, इनका कुछ और होना हो, इनका कुदरत का जो निजाम है, वह बड़ा तगड़ा है, तो क्या पता आर्लेंड है, मैं क्या रहा हूं, ऐसी दो कोड़ी की टीम डिजर्व करती है, डिजर्व तो बिल्कुल निंग करती है, वह जो दोनों मैच जीत के आई है, वह बहुत डॉमिनेंट से जीत के आई है, पाकिस्तान जैसी टीम को, कैनेडा जैसी टीम को उंगलियों पे नचाया उन्होंने, वह पूरा डिजर्व करते है, सूपर 8 में जाना, आगे जो टीम है उस्टेलिया वगएर सारी टीम है, उनको भी टकर देना ड लेकिन जब भुम्रा के ओबर आते हैं, तो ऐसा लगता है, इंडिया यहां से जीत सकती है, और जिसी साब से भाई, एक चीत देखो ना यार, जब 97 का टार्गेट था, तब भी विक्टे गिरी थी, 77 के टार्गेट पे साउथ अफरीका लड़क लड़क रही थी, लास्ट म तो बैट्समें थोड़ी है, तुम्हारा भैंचो सादाब आपकान यहां मार के जाएगा, क्या रहनी के सामने है, मैं कहा रहा हूँ, PCP वालो इनका तो भाई, तुम कुछ भी मैनेज करना बंद कर दो, इनको खुदी पैसे लगान दो, अपनी टिकेट वाप सीगिने, वरन पच्चित डॉलर में भीग गया भाई, तू 800 रुपे में, यह value है, यह है यह गंटे का king, गंटे की team, गंटे का land, कुछ नी पाकिस्तान के आया है, कुछ भी नहीं रहरी, पाकिस्तान ना कोई अब तुम ना तुम भैंचो कोई competition देते हो, तभी तो बोल रहा दा मैच से प यह जा पाएंगे वर्ना, बहुत है ना हेलिकोप्टर से ISI वाले प्लेयर उतारते है, महले में भी जाएंगे तो मुह काला हो जाएगा, तो इनने वैसे उतारना पड़ेगा, तभी इनकी जिंदगी जी पाएंगे, यह बातीस मैच में इतना ही था, वर्ना बुर्का पैना बाकी मिलते हैं आपको आगे के मैच